CHA यानी कि कोरोना हेल्थ असिस्टेंट्स, कोरोना स्वास्थ्य सहायक, ये वो लोग थे जिन्होंने कोरोना का मुश्किल दौर वॉरियर्स बन के निकाला था। ये वो लोग थे जिनकी वजह से आज हम और बहुत सारे लोग चैन की सांस ले पा रहे हैं। हमें ऑक्सीजन टाइम पे दिलवाना, हमें अस्पताल टाइम पे पहुंचाना, ये सब इन लोगों की बदौलत हुआ था। लेकिन सरकार ने इन लोगों को कोरोना हेल्थ वॉरियर्स की पोस्ट से, इनके काम से, इनके वेतन से ऐसा हटाया जैसे कि दूध में से मक्खी को निकालकर हटाते हैं। यह हटाया था पूर्ववर्ती Ashok Gehlot सरकार ने, और तब इनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हुए थे Kirodi Lal Meena. और अब सवाल यह उठता है कि क्या Kirodi Lal Meena इन CHA को भूल गए हैं? ये सवाल हम नहीं उठाते, ये सवाल खुद CHA उठा रहे हैं। सबसे पहले ये कुछ तस्वीरें देखिए और सुनिए कि Kirodi Lal Meena आज से कुछ साल पहले जब भाजपा विपक्ष में हुआ करती थी, CHA की मांग को लेकर किस तरह से प्रतिबद्ध थे, रात को वहीं पर सोते थे और क्या कहते थे।
वो CHA जिनकी रोजगार को सरकार ने छीन लिया, चारों तरफ से जयपुर में आएंगे, राजस्थान भर से, और राजस्थान की विधानसभा को 24 जनवरी 2023 को घेरेंगे। चारों तरफ से राजस्थान से ये युवा, बेरोजगार, पीड़ित, वो सबको हमने आमंत्रित किया है। CHA के लोग भी आएंगे। और मैं CHA के मामले में सरकार ने कई बार आश्वासन दिया है, लेकिन उनकी बात भी नहीं सुनी गई। यहां तक कि राहुल गांधी जी से भेंट हो गई, राहुल गांधी जी ने मुख्यमंत्री जी को कह दिया, फिर भी सुनवाई नहीं हो रही। रोजगार देना तो दूर की बात, सरकार रोजगार छीन रही है। और मुख्यमंत्री जी CHA को पुनः सबको बहाल किया जाना चाहिए। इसलिए राज्य के सभी बेरोजगारों से और पीड़ित लोगों से मेरा निवेदन है कि अधिक से अधिक तादाद में जयपुर में आए। 24 जनवरी 2023 को विधानसभा को घेरना है। मैं दौसा की तरफ से आऊंगा। मैं हजारों लोगों को लेकर दौसा कलेक्ट्रेट से जयपुर की तरफ रवाना होऊंगा।
तब तक मैं मुख्यमंत्री जी से निवेदन करना चाहता हूं, एक ज्ञापन और एक मांग जो हमने आपको भिजवाई है उस पर या तो गौर करें, वरना हमें मजबूर होना पड़ेगा कि हम महापड़ाव रखेंगे और विधानसभा को अनिश्चित काल तक घेरेंगे।
अब सवाल यहाँ पर तमाम सारे CHA ये उठा रहे हैं कि क्या Kirodi Lal Meena भूल गए हैं कि उन्होंने क्या मांग की थी उनके लिए। तब कांग्रेस की सरकार वही बात बोलती थी जो आज बीजेपी की सरकार राजीव गांधी मित्रों के लिए बोलती है कि ये लोग स्थायी थे ही नहीं, ये लोग थे ही अस्थाई, इनको स्थायी करने का कभी प्रोविजन ही नहीं था। लेकिन Kirodi Lal Meena तो लड़े थे इनके लिए और दिलाई थी इनको कहीं ना कहीं ये आश्वासन कि अगर हमारी सरकार आई तो हम कुछ करेंगे। अब इनका आंदोलन तेज है, ये घर के बाहर भी बैठे हैं, एक आध बार Kirodi Lal Meena उनसे मिले भी हैं, लेकिन कोरोना हेल्थ वॉरियर्स की कोई अभी तक सहायता नहीं हुई है, किसी किस्म की सहायता नहीं हुई है। और Kirodi Lal Meena के घर अब CHA भी हैं और राजीव गांधी मित्र भी हैं। सरकार में एक ही शख्सियत है जिससे ये दोनों उम्मीद कर रहे हैं, आस कर रहे हैं, लेकिन इतने दिन बीतने के बावजूद Kirodi Lal Meena जो आरएएस अभ्यर्थियों के लिए ठीक कर देते हैं, उनकी परीक्षा की तिथि आगे बढ़ा देते हैं, वो Kirodi Lal Meena जो पेपर लीक की माफियाओं के पीछे लगे हुए हैं, सबूत दे रहे हैं, उनको जेल के पीछे पहुंचा रहे हैं, लगातार आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन CHA और राजीव गांधी मित्र में वो कुछ क्यों नहीं कर रहे हैं, या फिर वो करने की कोशिश कर रहे हो पर सरकार कुछ नहीं कर रही हो। क्या Kirodi Lal Meena से जो आस है, जो उम्मीद है, वो खाली जा रही है? ये समझने वाली बात है। और अगर सरकार इस आस और उम्मीद को पूरा नहीं करती है तो वो केवल Kirodi Lal Meena का बुरा नहीं कर रही, वो उन तमाम सारी उम्मीदों का बुरा कर रही है जिसकी वजह से भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई थी। तो अब समझना पड़ेगा भारतीय जनता पार्टी की सरकार को कि ये लोग भले ही आपने नौकरी देते वक्त या इंटर्नशिप देते वक्त ये वादा नहीं किया हो या ये प्रोविजन नहीं रखा हो कि आपको स्थायी करेंगे, लेकिन एक बार जो वेतन शुरू हुआ, परिवार का पेट पलना शुरू हुआ, तो फिर वो रुकता नहीं है। और इसलिए कोरोना अभी चला गया, बाद में कोई और ऐसी महामारी ना आए, लेकिन कुछ लोग अगर खड़े हैं सबकी सहायता करने के लिए तो उन्हें भी नियमित किया जाना चाहिए। वो राजीव गांधी मित्र जो कहीं ना कहीं सरकार का प्रचार कर रहे थे, लेकिन अपना पेट भी पाल रहे थे, परिवार का पेट भी पाल रहे थे, उनको भी नियमित किया जाना चाहिए। अब समझना होगा कि इनको नियमित करने से सरकार को फायदा क्या है। देखिए, सरकार को फायदा ही फायदा है, नुकसान कुछ भी नहीं है। इनको अगर नियमित करते हैं तो ये संख्या टोटल भी तीस हजार से ज्यादा नहीं है, लेकिन इससे तीस हजार परिवार पलते हैं। एक बड़ा मैसेज जाता है जो बहुत ही विस्तृत रूप से जाएगा और ये मैसेज जो है भाजपा को हमेशा फायदा पहुंचाएगा। और कहीं ना कहीं अगर सरकार इससे अपना फायदा देखना चाहती है तो फायदा भी है, लोकसभा चुनाव का भी फायदा है, जो इलेक्टोरल बॉन्ड्स का लगातार सरकार पे आक्षेप और आरोप चल रहा है, अगर कोई ऐसा स्टेप लेते हैं तो कहीं ना कहीं ये दिखेगा सबको कि इलेक्टोरल बॉन्ड से चंदा भी लिया गया, उससे पार्टी सत्ता में भी आई, लेकिन सत्ता में आने के बाद लोगों के हित का काम किया तो लोग आपके साथ खड़े होंगे, इतने सारे परिवार। और कहीं ना कहीं ये जो मैसेज जाता है उन तमाम सारे युवाओं में जो कि रोजगार ढूंढ रहे हैं, वो आपके पक्ष में जाएगा। आप समझिए, भारत की संपदा युवा है, नए वोटर युवा हैं, हर तरीके से सरकार का फायदा है। तो अगर अपने फायदे की भी सोच रही है सरकार तो सोचे, ये फायदा दूरदृष्टि का होगा। अगर रोजगार मिलेगा इनको तो दूरदृष्टि से फायदा देके जाएगा और हर घर पे इस तरह से प्रचार होगा कि जो काम कोई सरकार नहीं कर पाई वो भजन सरकार, Kirodi Lal Meena या फिर भाजपा ने किया। इसीलिए इन्हें टंकी पर ना चढ़ने दें, इन्हें घर के बाहर धरना ना देने दें। ये संपदा है राजस्थान की, ये युवा राजस्थान की संपदा भी है, देश की संपदा भी है। इन्हें अगर आपने रोजगार दे दिया तो ये पार्टी के भी पक्ष में रहेगा और सत्ता के भी पक्ष में रहेगा और कहीं ना कहीं इंसानियत के पक्ष में तो रहेगा ही। तो ये समझना पड़ेगा पहले Kirodi Lal Meena को और फिर भाजपा की स्टेट गवर्नमेंट को और उसके बाद भाजपा की सेंट्रल गवर्नमेंट को कि ये काम करने ज़रूरी है। और अगर कहीं से ये बात सीखने की ज़रूरत है तो पंजाब की सरकार से सीख भी सकते हैं कि किस तरह से रोज़गार को एक उत्सव बनाते हैं, माँ-बाप रिश्तेदारों को बुलाते हैं और अपनी सरकार की पॉपुलैरिटी शुरुआत से लेकर आखिर तक करते जाते हैं। क्यों नहीं राजस्थान सरकार भी रोज़गार को एक उत्सव बनाती। ये सोचिए, Kirodi Lal Meena की पॉपुलैरिटी बढ़ेगी तो केवल उनकी नहीं बढ़ेगी, पूरी राजस्थान सरकार की बढ़ेगी। ये भी सोचना अनिवार्य है। कैसा लगा दोस्तों आपको ये वीडियो? मेरी बात से आप कितने सहमत हैं? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। नमस्कार।
कोरोना सोलटेक क्वालिटी, डेडिकेशन और कस्टमर सेटिस्फेक्शन को प्रायोरिटी पर रखते हुए हर इंडस्ट्री की इलेक्ट्रिसिटी में कॉस्ट सेविंग कराने और उन्हें रिन्यूएबल एनर्जी की ताकत देने के लिए लगातार काम कर रहा है।
क्योंकि कोरोना सोलटेक में हमारा मानना है कि देश के रिसोर्सेज को सस्टेनेबल बनाने के लिए ज़रूरी है कि हम सबका उसमें बड़ा कंट्रीब्यूशन हो। इसीलिए सोलर प्रोजेक्ट्स की टाइमली डिलीवरी करते हुए एक पार्टनर की तरह आपकी इंडस्ट्री को हम अपडेट करते हैं और हमेशा आपकी सर्विस के लिए तत्पर रहते हुए सोलर एनर्जी का पूरा पोटेंशियल आपको मिले, इसी दिशा में काम करते हैं।